नमस्कार दोस्तों ये है capital budgeting का payback period का method का question और ये जो question है वो इस series के हिसाब से question number 4 है इसमें हम सीखेंगे के payback period किस तरीके से calculate होता है किस तरह के case में किस तरीके से calculate होता है example के साथ तो ये आप बहुत असानी से इसको अभी थोड़ी देर में समझ जाएंगे वीडियो को देखिए आखिए आखिर तक मैं हूँ आपका दोस्त अशुक कुमार और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल एड्यू ट्रिक्स ये है हमारा capital budgeting का question number 4 ये पहला case है when annual cash inflows are equal मतलब हर साल आपको जो पैसा मिल रहा है किसी एक machine या project में पैसा invest करने से वो हर साल आपको बराबर ही पैसा मिल रहा है same amount equal amount आपको मिल रहा है example हम देख लेते हैं भई cash outflow हमने किया यानि investment हमने किया है एक लाक रुपे का और इससे हर साल हमें मिल रहा है 20,000 रुपे annual cash inflow तो इससे हमें calculate करना है payback period हमारा क्या होगा दोस्तों अगर आपने capital budgeting की concept वाली वीडियो नहीं देखिया तो आप उसे देख लें उसका link मैं आपको उपर दे देता हूँ और description में भी दे देता हूँ concept वाली वीडियो देखने के बाद ये practical देखना आपको बहुत ही आसान लगेगा तो formula हमारे पास यहां पर रहता है इस case के अंदर initial outflow divided by annual inflow वाली जतना पैसा हमने लगाया वो उपर और फिर जतना पैसा हमें हर साल मिल रहा है वो नीचे तो इसे अगर अगर डिवाइड कर देंगे तो उससे आपको मिल जाएगा payback period 5 साल का सिंपल सी बात है ना एक लाग रुपे आपने लगाए और हर साल आपको 20,000 रुपे मिल रहे है तो ये एक लाग रुपे आपके पांच साल में cover हो जाएंगे तो पांच साल हो गया आपका payback period आईए अब देखते हैं दूसरा case when annual cash inflows are unequal अब आपको हर साल बराबर पैसा नहीं मिलेगा बिजनिस में ऐसे थोड़ा ना होता है आपने किसी machine को लगाया और वो machine आपको हर साल बिल्कुल equal amount ही आपको दे रही है amount तो उपर नीचे होते रहते हैं business में तो ये उस तरह का case ह और उसके अंदर भी ये पहला case है दूसरा case इसके बाद आएगा तब आप difference समझ जाएंगे दोनों case में difference क्या है लेकिन generally जो paper में आता है तो वो इसी तरह का question आएगा जो अब आपके सामने आएंगे इस बार cash out flow या फिर investment है आपका 18,000 रुपे का और हर साल आपको इतना इ तीसरे साल मिलेगा 4000, चौते साल मिलेगा 2000 रुपे ये आपका question रहेगा अब जो third column है वो आपका answer है आप बनाएंगे cumulative cash flow इसमें आप सबको add करते हुए चलेंगे पहला आगया आपका 8,000 फिर 8 और 6 हो जाएंगे 14,000 फिर 14 और 4 हो जाएंगे 18,000 और फिर 18 प्लस 2 हो 20,000 तो इस तरह से आप cumulative cash flow बना लेंगे cumulative cash flow बनाने के बाद अब आप इसमें देखिए आपकी जो ये investment थी 18,000 रुपे वो कौन से साल में आके पूरी हो गई अगर हम इसे देखें तो ये जो हमारे investment है वो तीसरे साल में आकर पूरी हो जाती है 18,000 रुपे हमारे तीसरे साल में recover हो गए तो बस जो तीन साल है वो हो गया हमारा payback period ये भी बहुत आसान था आई ये देखते हैं अब इसी का case number 2 ये जो case number 2 है अगर payback period से question आना हो तो वो case number 2 ही आता है तो case number 2 को ध्यान से देखिए तो हमारे पास वही same calculation है cash outflow यानि पैसा हमने लगाया है 18,500 रुपे चार साल का आपके पास cash flow है और फिर आपने इसका बना दिया cumulative cash flow अब अगर हम देखें तो जो हमारा 18,500 का investment है वो 18,000 और 20,000 के बीच में कहीं आएगा अब इसके अंदर जो difference है वो ये ही है first case के अंदर तो आपकी 18,000 का investment था और पूरा का पूरा पूरा अथारा अजार 18,000 और 20,000 के बीच में कहीं पर आएगा तो इसका मतलब ये हो गया कि आपका जो payback period होगा वो तीसरे साल और चौथे साल के बीच में कहीं पर आएगा तो तीन साल से थोड़ा सा आगे चल गए और चार साल से पहले आपके 18,500 कवर हो जाएंगे तो अब ये आप कैसे जो बीच वाला साल है उसको आप कैसे calculate करेंगे आएगे देखते हैं इसके लिए आप formula लगाएगे क्योंकि देखे ये तो आप समझ गए कि तीन साल से तो उपर ही payback period आएगा तो तीन साल और चार साल के बीच में ये आने वाला है तो फिर आप तीन स तो आपका fix हो गया plus ये तीन साल तो आपका रहेगा ही रहेगा तो फिर आप इसमें plus लेके चलिए क्या वो amount जो आपका कम पड़ रहा है 18,500 आपकी investment है और इससे ठीक पहले तीन साल पे आपके 18,000 रुपे cover हो गए अब आपके यहां पर 500 रुपे रह जाएंगे जो cover होने स बचे हैं और नीचे आएगा इन दोनों का difference बस इतना आपको ध्यान रखना है अब इसके बाद क्या होगा इसको आप solve करते हैं तो आपको मिलता है 3.25 years अभी ये आपको ठीक से पूरा महीनों में भी बताना है तो उसके लिए आप क्या करिए देखिए 3 तो हो गया 3 साल और जो 0.25 है उसको इस तरीके से आप महीनों में convert कर सकते हैं 0.25 का point मैंने उड़ा दिया तो 25 रह गया इसको आप 100 से डिवाइड करेंगे क्योंकि हमने point उड़ाया है और फिर क्योंकि इसको हमने months में convert करना है तो into 12 कर देजिए तो इससे आपको मिल जाता है 3 साल और 3 महीने य इतना बनता है quarter बनता है एक हिस्सा बनता है और साल का हिस्सा एक quarter कितना बनता है साल का quarter बनता है 3 महीने का तो इस तरीके से आपके हो जाएंगे 3 साल और 3 महीने तो दोस्तों यह अदा payback period का एक question जो मैंने आपको concept के बाद ये वीडियो में मैंने आपको practical में समझाया है उ और कॉंसेप्ट वाली और प्रैक्टिकल वाली वीडियो उसके लिए जोड़े रहे हैं मेरे साथ मिलता हूं मैं आपसे अगली वीडियो में धन्यवाद